नमस्ते, क्रतिका कीचन में आपका स्वागत है आज हम गेवर बनाएंगे गेवर ऐसी मिठाई है जो कि सावन के महिने में खाने में बहुती ज़ादा स्वादिस्ट लगती है आईए गेवर बनाना शुरू करते हैं गेवर बनाने के लिए हमने एक कप मैदा लिया है मैदा को हमने अच्छे से चान कर साफ कर लिया है और हमने ड्राइफ रूट्स लिया है ड्राइफ रूट्स में हमने किश्मिश बादाम पिस्ता काजू लिया है जिसे हमने बारिक काट लिया है एक चुथाई कप हमने देशी की लिया है आप चाहें तो डाल लगी या रिफाइंड ओयल भी ले सकते हैं और हमने एक चमच नीवु का रस लिया है और हमने यहाँ पर पांच से छे आइस क्यूब ली है अब घोल बनाने के लिए हम एक बरतन लेंगे आप चाहें तो इस घोल को मिक्सी में बना सकते हैं मिक्सजार में डाल कर अब हम इस बरतन में घी डालेंगे यह मिठाई घी में ही अच्छी लगती है आप हो सकें तो इस मिठाई को घी में ही बनाए अब इसके अंदर हम डाल देंगे बरफ के टुकडे और इसे हम अच्छे से फैंट लेंगे अच्छा ये क्रीमी होने तक हमें फैंट ना है इसे हम चम्मच की साइता से या विस्क की साइता से फैंट लेंगे आप चाहें तो हाथों से भी फैंट सकते हैं इसे ये हमारा अच्छा क्रीमी हो गया है अब बरफ के टुकुडे निकाल देते हैं इसमें से और इसे अब हम चिकना कर लेंगे फैटते हुए अब इसे हम अच्छा से चिकना कर लेते हैं थोड़ा और फैटते हैं इसे अब इसके अंदर हम डालेंगे एक चौथाई कप ठंडा दूद जिस कप से हमने गी लिया था उसी कप के नाप से हम इसमें दूद डालेंगे और इसे भी हम फैट लेंगे अच्छे से इसे हमने फैट लिया है हमने लिया है एक कप ठंडा पानी इसे हमने इसमें डाल दिया है आदा कप पानी हमने इसमें डाल दिया है ठंडा पानी ही आपको लेना है जब भी आप घेवल बनाएं आप पहले से ही बरफ और ठंडा पानी तयार रखें अब इसके अंदर हम आदी मैदा डाल देते हैं और इसे हम फैंट लेते हैं पूरी मैदा न डालें आदी-ादी करके ही मैदा डाल कर फैंटें अच्छे से फैंट लेते हैं इसे भी हम अच्छा चिकना कर लेते हैं अब इसमें हम ठंडा पानी और डालेंगे और इसे भी हम फैंट लेते हैं अब बाकी की बची हुई मैदा भी हम डाल देते हैं और इसे भी अच्छे से हम फैंट लेते हैं अब इसमें पानी और डाला जाएगा हमें इसका बिल्कुल पतला गोल बनाना है पानी की तरह इसमें हम एक कप पानी और डाल देते हैं हमने एक कप मैदा में दो कप पानी डाल कर गोल तयार कर लिया है इसे अच्छे से फैंट लेते हैं गोल को बिल्कुल हमने पतला गोल बना कर तयार कर लिया है अगर आपको लगता है गूल गाड़ा है तो आप थोड़ा और ठंडा पानी डाल सकते हैं बिल्कुल इसी तरह का गूल बनाना है और गैस पर हमने घी करम करने के लिए रख दिया है अब हम इसमें डाल देंगे एक चमच नीबू का रस नीबू के रस से गेवर बहुत अच्छा क्रिस्पी बनता है और ये मैदा को बाइंड भी करता है इसे भी हम अच्छे से मिला देते हैं गोल हमारा बन के तयार हो गया है आप इसे हम रख देते हैं और गी गरम कर लेते हैं गैस पर गी हमने गरम करने के लिए रख दिया है जिस भी वरतन में आप घी बनाए perché गीए भवनी में आदा ही रखें भवनी में पूरा फुल ना भरें अब एक साइड में हमारा गी गरम हो रहा है जब तक हम सिरत तयार कर लेते हैं सिरफ तयार करने के लिए हमने गैस पर फ्राइपें रख दिया है जिसके अंदर हमने एक कटोरी चीनी डाल दिया है और एक कटोरी डाल देंगे इसमें पानी अब इसका हम सिरफ तयार कर लेंगे चाशनी नहीं बनानी है केवल सिरफ बनाना है अब इसमें अच्छा फ्लेवर लाने के लिए हम 5-6 इलाइची जिसे हमने कूट लिया है, वो डाल दी है, सिरफ तयार हो गया है, इसे ठंडा करने के लिए रख देते हैं, ठंडा होने के लिए रख देते हैं, अब हमने गैस पर रख दिया है, फ्राइपेन, इसमें हम गेवर के लिए बनाएंगे, हमने ये फुल क्रीम दूद लिया है अब इसे भी हम रबडी के फॉर्म पर आने के लिए पका लेंगे रबडी तक आने तक हम इसे पका लेते हैं ये हमारी गाड़ा हो गया है दूद अब इसमें हमने दो चम्मर चीनी डाल दी है चीनी आप कम जादा भी कर सकते है अब ये रबडी हमारी बन के तयार हो गई है अब हम गैस को बन कर देते हैं रबडी भी ठंडी होने देते हैं अब ये हमारा भूल अच्छा बन के तयार हो गया है घी भी काफी अच्छा गरम हो गया है अब हम इसे एक चम्चे में निकाल लेते हैं ताकि ये आसानी से गीवर बनाया जा सके इससे आप चाहें तो किसी पानी की बोतल में उसमें छेट करके ढखन में उस तरीके से भी बना सकते हैं उसमें भर कर हमने ये चम्चे से बना रहे हैं कि हमारा काफी तेज गरम हो गए 수량 इसी तरीके से हमें घी गरम करना है अब इसमें हम थोड़ा थोड़ा करके डालते जाएंगे नीचे से लेकर उपर टक लंबी दार बना के डालना है और बीच में हम इसमें इसमें इस- तरीके से गढ़ा कर देरेंगे एक साइड में कर देंगे अब हम फिर से इसमें एक चमझ घोल डालते जाएंगे एकदम पतली धार बनाते हुए उपर तक ले जाना है और एक चम्मत से जादा नहीं डालना है एक बार में जितना आप मोटा पतला गेवर बनाना चाहें उतना आप इसमें गोल डाल सकते हैं और इसे हम बीच में गड़ा करते जाएंगे अब इसे हम सिखने देते हैं अच्छे से हमारा गेवर अच्छे से सिख चुका है तेज आच पर हमें गेवर बनाना है धीमी आच पर ना बना है अब इसे हम बीच में से उठाते हुए निकाल लेंगे अब एक चलनी में हम निकाल लेंगे ताकि इसमें से अच्छा सगी निकल जाए यह हमारा गेवर बन के तयार हो गया है हमने इसे अच्छा गुल्डन ब्राउन सेख लिया है आप चाहें तो इसे थोड़ा हलका भी सेख सकते हैं मुझे गुल्डन ब्राउन पसंद है इसलिए मैंने इसे अच्छा गुल्डन ब्राउन सेख लिया है काफी अच्छा हमारा करारा गेवर सेख चुका है अब इसके उपर हमने सिरफ डाल दिया है अब इस पे हम डाल देंगे रबडी पूरे में रबड़ी हमने फैला दी है गेवर के उपर अब इसके उपर हम ड्राइफ रूट्स डाल देंगे जो भी आपको ड्राइफ रूट पसंदो वो आप इसमें डाल सकते हैं बिलकुल मार्किट में मिलने वाला गेवर की तरह हमारा गेवर बनके तयार हुआ है उतना ही टेस्टी लीजे हमारा गेवर बनके तयार है आपको हमारी वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट्स में जरूर बताईएगा अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कीजिए, शेय कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एक कप मैदा में हमने चार गेवर बना के तयार कर लिये हैं आप इसी मेजरमेंट से गेवर बनाएंगे तो आपका बिल्कुल परफेक्ट हलवाई जैसा गेवर बन के तयार हो जाएगा थैंक यू